Hello friends, welcome back to your own channel Chak De with knowledge. Chak De with knowledge में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। एक चैनल जो करता है बैंक की बात और बैंकर्स की बात। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं bank pensioners के जो पेंशन का मुद्दा पेंडिंग चल रहा है उसके बारे में, और अभी पेंशनर्स के साथ आ गया है NALSA. NALSA, हाँ सही समझिए आप, NALSA means national legal services authority. ये बहुत बड़ी अथॉरिटी है, राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण जिसे हिंदी में कहा जाता है। इसने जो है पेंशन के मुद्दे को उठाया है। अभी सबसे पहले जान लेते हैं कि NALSA क्या है। आप देखिए, राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण लिखा है, उसके नीचे लिखा हुआ है department of justice, ministry of law and justice, government of India, यानी कि सरकार की खुद का नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी। अब इसके एड्रेस पे भी आप एक बार फोकस कर लीजिए तो आपको नजर आएगा यहाँ पे supreme court of India new Delhi, इस पे भी आप फोकस करिएगा। और इसने ये जो लेटर जारी किया है वो इसी साल यानी कि थर्ड जनवरी को ये लेटर जारी किया गया था। और ये लेटर एड्रेस किसको है वो भी आप देख लीजिए। ये एड्रेस है the under secretary financial services, ministry of finance, government of India, department of financial services, new Delhi. Video में हम आपको बताएंगे कि NALSA ने क्या-क्या लिखा है, उनकी क्या-क्या डिमांड है और वो क्या चाहते हैं, और NALSA ने ऐसा क्यों किया, क्या था इसके पीछे राज। उससे पहले हम आपको बता दें कि जो हमारा चैनल है वो पेंशनर्स, family pensioners और बैंकर्स सभी के जो भी मुद्दे होते हैं उनको उठाता रहता है। इसके अलावा जो भी अपडेट आते हैं, जो भी न्यूज आते हैं bankers, pensioners, family pensioners से रिलेटेड, हम उसको आपसे सामने जल्द से जल्द पहुंचाने का प्रयास करते हैं, चाहे वो छोटा न्यूज हो या बड़ा न्यूज हो, हर न्यूज हम आपके पास लाने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा हम banking अपडेट्स भी आपको देते रहते हैं, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करना ना भूलिएगा, जिससे कि हमारे न्यूज़ के अपडेट आपको मिलते रहें। अब इस लेटर के कंटेंट पर हम ध्यान देते हैं। Sir, I am directed to forward herewith mail dated six of December 2021 received from Shri C N Venugopalan, residents of Kerala, with a request to take appropriate action in this regard. The action taken may please be apprised to the applicant under intimation to this authority. यानी कि जो भी जो एक ईमेल था वो था सिक्स दिसंबर 2021 का, जो कि प्राप्त हुआ वेणुगोपालन जी से, और उसके ऊपर एक्शन लेने के लिए कहा गया है और, अ, बोला गया है कि जल्द से जल्द इसको जो भी एक्शन लिया जाए वो एप्लीकेंट यानी कि श्री सी एन वेणुगोपालन जी को भी बताया जाए और अथॉरिटी को भी बताया जाए, और इसकी कॉपी दी है। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं कि सी एन वेणुगोपालन कौन है। इसके बाद हम इस जो सिक्स दिसंबर को जो लेटर लिखा गया था उसके जो कंटेंट है वो भी आपको बताएंगे।
देखिए इस लेटर की जो कॉपी है वो है श्री सी एन गोपालन जी को, और जैसा कि आप देख सकते हैं टॉप पर सी एन गोपालन जी हैं, ex manager Union Bank of India and former director Government of India nominee State Bank of Travancore, यानी कि ये भी एक रिटायरीज हैं। तो क्या नहीं हो सकता, आप सोचिए। जो ये काम कर रहा है वो कोई एग्जिस्टिंग यूनियन नहीं कर पाया जो काम, वो हमारे एक एक्स पेंशनर ने किया, यानी कि सिर्फ पेंशनर ही हैं जो पेंशनर के इस मुद्दे को सुलझा सकते हैं। उन्होंने बड़ी ही अच्छे तरीके से इसको NALSA को फोर्स कर दिया कि NALSA ने भी लेटर लिख दिया है। अभी हम इस ईमेल के कंटेंट्स पढ़ते हैं कि उन्होंने ऐसा क्या लिखा जिसकी वजह से कि NALSA को स्टेप लेना पड़ा कि पेंशन मुद्दे को जल्दी से जल्दी सोल्व किया जाए। सी एन वेणुगोपालन जी के इस प्रयास के लिए मुझे तो एक शायरी याद आती है जिसमें कहा गया है, कौन कहता है कि आसमां पे सुराख नहीं हो सकता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। ये जो छः तारीख को ये मेल लिखा था सी एन वेणुगोपालन जी ने, वो था जो एड्रेस था वो his lordship Uday Umesh Lalit, executive chairman National Legal Services Authority New Delhi को। तो उन्होंने ये लिखा था, most venerable lordship, I write to inform on behalf of retired bank pensioners across the nation who are in a helpless state for agitating their issue of not revising pension for past two and half decades by public sector banks managed by Ministry of Finance, Government of India in gross violation of the bank employees pension regulation. तो इसमें उन्होंने कहा था सबसे पहले कि जो retired bank employees हैं उनका जो पेंशन का इशू है वो रिवीजन नहीं हुआ है और 25 साल के करीब इसमें हो चुके हैं, और ये जो पब्लिक सेक्टर बैंक के पेंशनर्स हैं वो परेशान हैं, जो कि एक्चुअल में मैनेज करनी है Ministry of Finance Government of India को, जो कि पेंशन रेगुलेशंस का वायोलेशन है। The general manager of such banks retired 20 years ago gots a pension which is lesser than that payable to his clerk retiring now and they are pushed to the walls. यानी कि जो जीएम रैंक का आदमी भी जो 20 साल पहले रिटायर हुआ उसको पेंशन मिल रही है, वो आज का जो क्लर्क रिटायर होता है उसके कुल क्या उससे भी कम मिल रही है। The non revision of pension is in gross neglect of ruling of the Honourable Supreme Court of Civil Appeal number 1123 of 2015, where it was held that pension shall not be lower than 50% of running pay band corresponding to the pre-revised scale of pay. यानी कि 50% से कम पेंशन नहीं दी जा सकती, जो भी अभी करंट में स्केल चल रहे हों उनके बराबर। इस तरह से बिल्कुल ही निगलेक्ट किया जा रहा है रूल्स एंड रेगुलेशंस को। Though the matter was brought several times, several years, the matter is not logically concluded by Ministry of Finance. इस मैटर को बार-बार उठाया गया, उसके बावजूद भी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने कुछ भी नहीं किया है। Since the pensioners are in extreme financial difficulties and are in advanced age to withstand the time lag in Getting a verdict, I make a prayer that the accompanying petition may kindly be forwarded to the Secretary, Financial Services, with a direction to look into the matter and to logically conclude the issue at the earliest. यानी कि जो भी पेंशनर्स हैं उनको फाइनेंशियल डिफ़िकल्टी बहुत ज़्यादा हो रही है और उनकी एज भी बहुत ज़्यादा हो चुकी है, तो ऐसे में एक लेटर लिखा जाए सेक्रेटरी को, फाइनेंशियल सेक्रेटरी को, उसमें उनको डायरेक्शन दिया जाए कि जो भी ये मैटर है उसको जल्द से जल्द निपटा दिया जाए। The interference of your lordship can work a miracle for by saving the souls of about 4 lakhs retired bankers who are fretting and fuming in old age without being able to meet the cost of litigation. तो जो भी पेंशनर्स हैं, यानी कि 4 लाख से ऊपर जो रिटायर्ड पेंशनर्स हैं, उनके लिए अगर कोर्ट कोई फैसला लेगा, कोई डायरेक्शन देगा, तो जल्दी से उनका काम हो जाएगा, जिससे कि बहुत ही अच्छा रहेगा। Thank you your respectfully C N Venugopalan. Video को लाइक कर दीजिए और सभी पेंशनर्स के साथ प्लीज़ इसको शेयर कर दीजिए और अपने खुद के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आप सभी का दिल से धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.